प्यास की बढ़ती कीमतों के चलते सपा कारे करताओं ने अनोखा विरोध किया लेकिन आधा दर्जन से ज़्यादा सपा कारे करताओं को हिरासत में ले लिया गया है मामला गाजियाबाद के राजनगर इलाके का है जहांपर सांसत के आवास पर सपा कारे करता पहुँच गए और 20 रुपे किलो प्यास बेचने लगे मामले में पुलिस को सूचना मिली थी कि विरोध प्रदर्शन करने के लिए राजनगर इस्तित सांसत भी किसिंग के आवास पर सपा कारे करता जा रहे हैं जिसके बाद पुलिस भी मौके पर पहुँच गई सपा कारे करता पहले से मौके पर थे और भारी संख्या में रेहडी पर प्यास बेच रहे थे सपा कारे करता 20 रुपे किलो प्यास बेच रहे थे इसी दोरान वो जंडे लहराने लगे और विरोध प्रदर्शन करने लगे फिर पुलिस ने आधा दर्जन से ज्यादा सपा कारे करताओं को हिरासत में ले लिया है पुलिस अधिकारियों का कहना है कि सपा कारे करता वहाँ पर जंडे लहरा रहे थे और सांसत के आवास के बाहर काफी संख्या में एकत्रित हुए थे हाला कि सपागारे गरताओं ने ये आरोप लगाया कि महंगाई लगातार बढ़ रही है और विरोध करने पर जेल भीजा जा रहा है